खबर भीलवाडा से। मांडलगढ़ के रेलवे स्टेशन पर कंटेनर डिपो यार्ड में माल ढुलाई के किराए में फर्जीवाड़े का मामला दो माह में पहले सामने आया था। इस फर्जीवाड़े की खबर मीडिया में उजागर होने के बाद बुधवार को जयपुर सी बी आई की टीम मांडलगढ़ रेलवे स्टेशन जांच करने पहुंची। यहां रेल अधिकारियों और ट्रांसपोर्ट कंपनियों की मिलीभगत कर रेलवे को करोड़ों रुपए का चूना लगाया गया। जयपुर से आई चार सदस्यीय सी बी आई टीम ने कंटेनर डिपो से पाउडर के कुछ सैंपल्स उठाए हैं और करीब बीस से अधिक मालगाड़ियों से अलम पाउडर की आड़ में स्पोर्ट्स स्टोन पाउडर लोडिंग संबंधित दस्तावेज जब्त कर टीम ने अपने साथ ले गई। सी बी आई के सूत्रों के मुताबिक कोटा चित्तौड़गढ़ रेलवे मार्ग पर संचालित अन्य तीन डिपो में गुड्स ट्रांसपोर्ट संबंधित दस्तावेज कर जांच की गई है। मालगढ़ रेलवे स्टेशन पर सी बी आई टीम ने करीब तीन घंटे तक जांच कर स्टेशन कर्मचारियों से पूछताछ की। हालांकि मीडिया से इस बात की कोई भी जानकारी साझा नहीं की गई, लेकिन गौरतलब यह है कि मांडलगढ़ में पिछले साल सितंबर माह से फरवरी दो हज़ार बाईस तक रेलवे की करीब दो दर्जन से अधिक मालवाहक ट्रेनें लोड हो चुकी हैं, जिसमें फिटकरी पाउडर के नाम से हजारों टन सोप स्टोन ले जाया गया था, जबकि भीलवाडा जिले के आसपास के शहरों में कहीं भी अलम पाउडर की खदान ही नहीं है। रेलवे के सूत्रों के मुताबिक फिटकरी पाउडर का बारह सौ टन, सोप स्टोन का अट्ठाईस सौ टन रुपए किराया निर्धारित किया गया है। इस नियम का फायदा उठाकर निम्न स्तर पर किराए पर हजारों टन व्यावसायिक सोप स्टोन मांडलगढ़ से असम गुवाहाटी तक मालवाहक ट्रेनों से हजारों टन अलम पाउडर की आड़ में सोप स्टोन पाउडर भेजा गया, जिससे करीब बारह सौ करोड़ रुपए बारह करोड़ रुपए मालागढ़ की चपे चपत रेलवे को लगाई गई। वहीं लाखों रुपए जी एस टी भी छुपाई गई है। बताया जा रहा है ट्रांसपोर्ट कंपनी के मालिक की केंद्र व राज्य से राज्य के बड़े नेताओं से खूब जान पहचान है, जिसके चलते इस मामले में लीपापोती शुरू हो गई थी। लेकिन मीडिया में मामला का खुलासा होने के बाद रेलवे की टीम वहां पर जांच करने पहुंची और अब सी बी आई द्वारा यहां पर जांच की जा रही है। इसमें रेलवे के कई बड़े अधिकारियों का भी नाम सामने आ सकता है।